सुहास अलवाई ने बैडमिंटन में देश के लिए सिल्वर मेडल जीत लिया है। फाइनल मुकाबले में सुहास अलवाई का सपना फ्रांस के लुकास मैजूर से था। बेहद रोमांचक फाइनल मैच में लुकास मैजूर ने सुहास अलवाई को 15-21, 21-17, 21-15 से हराया।
आपको ये भी बता दें कि सुहास एलवाई गौतम बुद्ध नगर के डीएम भी हैं। सुहास ने जोरदार शुरुआत की है। आपको सीधा जातिका के पास लेकर चलते हैं, जो इस वक्त सुहास की पत्नी के साथ मौजूद है। जातिका, क्या महसूस कर रही है ऋतु इस वक्त?
जी देखिए शिखा, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी और नोएडा के डीएम सुहास एलवाई जी सिल्वर जीत गए हैं। डीएम आवास पर abp news की टीम पहुंची और हमारे साथ उनकी पत्नी ऋतु जी मौजूद हैं। ऋतु जी, बहुत हर्ष और उल्लास का, बहुत ही ज्यादा खुशी का वक्त है, सिल्वर उन्होंने जीत लिया है, कैसा लग रहा है? आपकी मुस्कान फिलहाल बताने के लिए काफी है।
इट्स अ ग्रेट डे और ये हम सब देशवासियों के लिए बहुत ही हर्ष का विषय है। आप सब लोगों को, देशवासियों को बधाई।
जिस तरीके से वो कोरोना काल में भी काम संभालते रहे हैं, साथ ही साथ अपना जो प्रैक्टिस का काम है वो भी करते रहे हैं। आप बता रही थी कि छः साल की मेहनत है जिसमें उन्होंने परिवार के साथ उन्हें वक्त नहीं मिल पाता था, फेस्टिवल्स नहीं मना पाते थे, एक वो संघर्ष भरी कहानी है, उसको किस तरीके से बयान करेंगी?
ये एक बहुत बड़ा दिन है और आ, मतलब आई थिंक सो ये आज उसका क्लाइमैक्स है। इतने समय का जो हार्डवर्क था उसका रिजल्ट है। बहुत मेहनत की है।
आप सुबह से काम कर रही थी, आप गई हुई थी यूपीएससी के एग्जाम्स कंडक्ट करवाने के लिए, तो मैच देख पाई इस दौरान? नहीं देख पाई?
मैं मैच नहीं देखती, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आ, उस वक्त थोड़ा सा प्रेयर कर लूँ और थोड़ा एंग्जाइटी होती है इसलिए मैं मैच नहीं देखती, लेकिन मुझे चैट से मैसेज और रिजल्ट आ जाता है। I don't watch matches.
Match देखने में कहीं ना कहीं ज़्यादा एंग्जाइटी होती है।
जातिका, आप ऋतु जी से ये भी सवाल पूछे क्योंकि वो डीएम है, उनके पास
तो हमारे हाथ सिल्वर जरूर आया लेकिन गोल्ड छूट गया, तो उसका थोड़ा अफसोस भी है।
मुझे बिल्कुल अफसोस नहीं है, देश का नाम रोशन किया है और भारत का प्रतिनिधित्व वो भी पैरालंपिक्स में पहली बार जो उन्हें करना एक बहुत बड़ी बात है। सिविल सर्विसेज में is the only civil servant who has achieved this, so it's a big big स्थिति।
अजातिका, आप उनसे ये भी पूछे कि चूंकि डीएम है सुहास, उनके पास वक्त की बहुत ज्यादा कमी होती है, ऐसे में जब वो प्रैक्टिस करते हैं उसके लिए वक्त कैसे निकलता है?
आपकी तस्वीर भी हमने ट्विटर पर देखी थी, बहुत खूबसूरत तस्वीर थी आपने जो शेयर करी थी। जी शिखा बताइए। जी जी
प्लीज बस कीजिए, प्लीज बस कीजिए, मैं फिर चली जाऊंगी तो मैं बंद कर
जी जी ऋतु जी, क्योंकि वो डीएम भी हैं और डीएम के पास बहुत बहुत सारा काम होता है, ऐसे में प्रैक्टिस के लिए वक्त कैसे निकाल पाते थे, परिवार के लिए वक्त कैसे निकाल पाते थे, आप दोनों के दो बच्चे हैं उनके लिए वक्त कैसे निकाल पाते थे? देखिए, क्योंकि मीडिया का यहाँ पर जमावड़ा है तो उन्हें सबसे इस वक्त बात करनी पड़ रही है।
जी।
हालांकि अभी अपने परिवार से भी वो नहीं मिल पाई है, लेकिन सवाल क्या जवाब हम लेने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो डीएम है सुहास जी, उसी के साथ में प्रैक्टिस भी लंबी करते रहे हैं, परिवार के साथ में, आपके दो बच्चों के साथ में किस तरीके से वक्त निकाल पाते थे?
ये एक बहुत पैशन का उदाहरण है और अपनी ऑफिस आवर्स के बाद used to practice rigorously, including Sundays, including holidays and festivals. तो it's his hard work which is paid.
Suhas ji के बारे में कई सारे आर्टिकल्स छपे हैं, कई सारे लेखों में हमने पढ़ा है कि उन्होंने अलग-अलग एग्जाम्स दिए हैं, हर प्रतिष्ठित एग्जाम दिया है और हर प्रतिष्ठित एग्जाम को क्लियर भी किया है, टॉप भी किया है। और आज फिर जहां उन्होंने ओलंपिक्स में, पैरालंपिक्स में अपना नाम जो है वो रोशन किया है, देश का नाम रोशन किया है, आप इसमें कैसे अपने आप को सौभाग्यशाली मानती हैं या क्या फील कर रही हैं इस वक्त?
ये एक गर्व का विषय है हमारे लिए नहीं, सभी देशवासियों के लिए। हमारे जितने पैरा एथलीट्स हैं उनके लिए भी एक बहुत हर्ष की फीलिंग है। इतने मेडल्स हम लोग को पैरालंपिक्स में मिले हैं, शायद ओलंपिक्स में हमारे इतनी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है जितनी पैरालंपिक्स में की है, जबकि फर्स्ट टाइम हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
पैरालंपिक्स में कहीं ना कहीं लोगों की रुचि भी ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, जो कुछ सालों तक इतनी रुचि लोग नहीं रखते थे या जानकारी भी नहीं रखते थे, अब लोग पैरालंपिक्स भी बहुत ध्यान से देखने लगे हैं।
यस, क्योंकि हमने रियलाइज़ किया है इंक्लूसिवनेस को, और जब हम मौका देते हैं तो हमने देखते हैं कि जो पैरा एथलीट्स हैं वो एथलीट्स के बराबर, उससे बल्कि मैं बोलूँगी अच्छा परफॉर्म किए हैं।
हम लोग देख रहे थे कि यहाँ पर डीएम आवास के बाहर से कई लोग वॉक करते हुए जा रहे थे, वो वॉक करते करते भी मैच देख रहे थे और साथ ही साथ आपको कंग्रेचुलेट करने, सुहास जी से मिलने, आपसे मिलने के लिए पहुंचते जा रहे थे। तो इतना जो एक कहीं ना कहीं परिवार जैसा नोएडा में बना हुआ है एटमॉस्फेयर, उस पर क्या कहेंगे?
ये एक जुड़ाव सा हो गया है और मुझे लगता है कि चूंकि डीएम साहब इतने सरल स्वभाव के हैं, सिर्फ नोएडा ही नहीं, जितने और जनपदों में उन्होंने काम किया है, इलाहाबाद में, कुंभ में, आजमगढ़ में, जौनपुर में, वो सब शहरवासी हमारे दोस्त हैं, उनसे हमें मतलब जुड़ाव है। कितने लोग हमें फ़ोन किए हैं कि वो डीएम साहब को लेने आएंगे दूसरे जनपदों से, समझ लीजिए पूर्वांचल से। तो ये प्यार है एंड I appreciate it.
अब अगला एम्बिशन क्या है उसके बारे में उन्होंने सोचा है, बताया है आप?
ये, ये आप उन्हीं से पूछिएगा।
अब तैयारी कैसे होने वाली है उनके स्वागत के लिए, उनको देखने के लिए पूरा देश इंतजार कर रहा है।
करें, we just loving and waiting for the moment when he will come back.
जी शुक्रिया हम abp news से बात करने के लिए। तो SuhasLY जी की पत्नी ऋतु सुहास जी से अब हमने बात करी, उनका इंतजार हो रहा है, लगातार उनसे वार्तालाप भी हो रहा है और प्राउड मोमेंट है पूरे परिवार के लिए।
जी जी अजातिका,
गोल्ड नहीं जीत पाए लेकिन उसका कोई अफसोस नहीं है क्योंकि सिल्वर हमारे पास जरूर आ गया है और अब शान के साथ जो सिल्वर है उनका भी और सुहास जी का भी स्वागत किया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल अजातिका, और ये सिल्वर भी हमारे लिए गोल्ड से कम नहीं है, क्योंकि सुहास जो है वो खुद पूरे भारत के लिए गोल्ड की तरह ही है।
जी बिल्कुल।
फाइनल मुकाबले में आपको बताएं कि SuhasLY का सामना फ्रांस के लुकास मेजूर से था, जो नंबर वन प्लेयर माने जाते हैं। बेहद रोमांचक फाइनल मैच में लुकास ने SuhasLY को 15-21 यानी 15-21, 21-17 और 21-15 से हराया। तीन सेट का ये गेम था। साथ ही आपको ये भी बताएं कि SuhasLY गौतम बुद्ध नगर के डीएम हैं, उनकी पत्नी ऋतु को आप सुन भी रहे थे अभी। सुहास ने जोरदार शुरुआत की थी इस मैच में और पहला गेम 21-15 से जीत भी लिया, लेकिन इसके बाद दुनिया के नंबर वन खिलाड़ी लुकास मेजूर ने गोल्ड पर कब्जा किया।
ABP news आपको रखे आगे।